नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Civil Pitamah civil engineering training institute में। मैं कॉर्पोरेट ट्रेनर आशुतोष पाठक। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं bitumen के बारे में, उसका यूज़ क्या होता है, प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, उसके टाइप्स क्या होते हैं, इस बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम Cutback bitumen और bitumen emulsion के बारे में भी बात करेंगे और दोस्तों ये देखेंगे उसके टाइप्स और यूज़ क्या होते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी इनेबल कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंच सके। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, जो bitumen होता है एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट होता है जो कि पेट्रोलियम रिफाइनरीज में पेट्रोलियम के क्रूड ऑयल डिस्टिलेशन के दौरान बनाया जाता है। तो दोस्तों, जो bitumen होता है वो ब्लैक कलर का होता है या ब्राउनिश ब्लैक कलर का होता है। जो उसकी फॉर्म होती है वो सेमी सॉलिड फॉर्म या सॉलिड स्टेट में पाया जाता है। तो दोस्तों, bitumen three type of element से मिलकर बना होता है, जो होता है कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। दोस्तों दोस्तों इन तीनों एलिमेंट्स का जो कंपोजिशन है वो कुछ इस प्रकार है, जैसे कि जो कार्बन होता है वो 87% होता है, जो हाइड्रोजन है वो 11% होता है और जो ऑक्सीजन है वो 2% होता है दोस्तों। तो दोस्तों, इस तरह से तीन एलिमेंट से बनकर हमारा bitumen बनता है। तो दोस्तों, जो bitumen होता है वो जैसे कि मैंने बताया कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट होता है, तो दोस्तों bitumen वहाँ पे ज़्यादा पाया जाता है जहाँ पे डेड प्लांट्स के रिमेन्स ज़्यादा होते हैं या फॉसिल फ्यूल ज़्यादा होता है। तो दोस्तों, जो bitumen होता है यानी पेट्रोलियम प्रोडक्ट होते हैं वो हाई टेम्परेचर और प्रेशर पे डेवलप होते हैं। इस कारण जहाँ पे डेड रिमेन्स प्लांट्स ज़्यादा होते हैं या फॉसिल फ्यूल ज़्यादा होता है वहीं पे ये ज़्यादा मात्रा में बनता है दोस्तों। तो दोस्तों, जो bitumen होता है वो नेचुरली आर्टिफिशियली दोनों तरीके से बनाया जाता है। तो दोस्तों, जो नेचुरल प्रोसेस है उसमें जो पेट्रोलियम क्रूड ऑयल है उसके डिस्टिलेशन के दौरान bitumen बनाया जाता है। लेकिन जो आर्टिफिशियल प्रोसेस है जैसे कि शुगर है, मोलेसेस है, पोटैटो स्टार्च है, कॉर्न स्टार्च है या राइस स्टार्च है, इन सब चीज़ों से भी हम bitumen को बना सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, इस तरह से bitumen जो होता है वो वेस्ट मटेरियल के फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन प्रोसेस के दौरान भी बनाया जा सकता है। तो दोस्तों, जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं bitumen की, bitumen ब्लैक कलर का विस्कस सब्सटेंस होता है जो कि नेचुरली या आर्टिफिशियली दोनों तरीके से बनाया जा सकता है। तो दोस्तों, इसका जो फॉर्म होता है वो सॉलिड स्टेट और सेमी सॉलिड स्टेट के फॉर्म में होता है। तो दोस्तों, इस तरह से जो इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो 1.09 होती है। दोस्तों, जो bitumen होता है एक एडहेसिव मटेरियल होता है, ये लिक्विड स्टेट में एक बॉन्डिंग प्रोवाइड करता है अदर मटेरियल के साथ, जिस कारण bitumen को ज़्यादातर फ्लेक्सिबल पेवमेंट बनाने में किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों, bitumen एक हाईली इम्परमेबल मटेरियल होता है जो कि वाटर को अपने से पास नहीं होने देता। दोस्तों, bitumen को केमिकली इनर्ट मटेरियल भी बोला जाता है। तो दोस्तों, जो हम यूज़ की बात करते हैं bitumen की, तो bitumen प्राइमरली रोड पेवमेंट को बनाने में यूज़ किया जाता है। जब भी हम bitumen का यूज़ करते हैं पेवमेंट बनाने में तो उस तरह के पेवमेंट को फ्लेक्सिबल पेवमेंट बोला जाता है। और दोस्तों bitumen एक इम्परमेबल मटेरियल होता है जो वाटर को अपने से पास नहीं होने देता। इस कारण जो घर की छत होती है उसमें जो लीक जॉइंट्स होते हैं उनको भरने के काम में यूज़ किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से जो bitumen होता है, जैसे कि हमने डिस्कस किया इम्परमेबल मटेरियल होता है, तो इसका यूज़ डैम प्रूफ कोर्स के कोटिंग में भी किया जाता है दोस्तों। तो इस तरह से जो bitumen होता है वो walls, basement lining tanks, swimming pools, urinals में किया जाता है दोस्तों। दोस्तों जो bitumen का पहले जो यूज़ किया जाता था वो बोट्स और बास्केट्स में इसका sealing agent as a sealing agent use किया जाता था दोस्तों। तो दोस्तों bitumen का यूज़ रोड में दो तरीके से होता है, एक होता है bitumen emulsion और दूसरा होता है Cutback bitumen. तो दोस्तों जो bitumen emulsion होता है वो लिक्विफाइड फॉर्म ऑफ bitumen होता है जो वाटर, bitumen और एक इमल्सिफायर का यूज़ करके बनाया जाता है दोस्तों। दोस्तों जो bitumen emulsion होता है इसमें जो bitumen का परसेंटेज होता है वो 55 टू 65 परसेंट होता है। जो वाटर होता है वो 35 टू 45 परसेंट होता है और जो इमल्सिफायर यूज़ करते हैं उसका कंटेंट होता है 0.5 परसेंट दोस्तों। तो दोस्तों bitumen emulsion three three type का होता है, rapid setting, medium setting and slow setting. अगर यूज़ की बात की जाए तो जो जो यूज़ होता है जैसे कि रोड में प्राइमिंग में हम रोड प्राइम कोट में bitumen emulsion यूज़ कर सकते हैं। रोड के मेंटेनेंस और रिपेयर वर्क्स में हम यूज़ करते हैं, वाटर प्रूफिंग और स्प्रेइंग में दोस्तों यूज़ करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों bitumen emulsion का यूज़ करने से पहले इसको हीट करना ज़रूरी नहीं होता। तो दोस्तों आइए बात करते हैं Cutback bitumen क्या होता है। तो दोस्तों Cutback bitumen को ही हम लिक्विड bitumen बोलते हैं जो कि एक सॉल्वेंट का यूज़ करके प्रोड्यूस किया जाता है। तो दोस्तों जो सॉल्वेंट होते हैं वो नेप्था का यूज़ कर सकते हैं, गैसोलीन यूज़ कर सकते हैं, केरोसिन का यूज़ होता है और वाइट स्पिरिट को भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों bitumen cut cutback bitumen बनाने में। तो दोस्तों Cutback bitumen भी तीन थ्री टाइप का होता है, रैपिड क्योरिंग, मीडियम क्योरिंग और स्लो क्योरिंग। तो दो, दोस्तों अकॉर्डिंग टू विस्कोसिटी यहाँ पे जो डिवीज़न होता है तो सबसे ज़्यादा विस्कोसिटी रैपिड क्योरिंग की होती है, फिर मीडियम क्योरिंग की होती है, लोवेस्ट विस्कोसिटी हमारी स्लो क्योरिंग की होती है। तो दोस्तों जो rapid curing cutback bitumen है वो नेप्था जिसमें सॉल्वेंट यूज़ करते हैं वो नेप्था होता है। वहीं जो medium curing cutback bitumen है उसमें जो सॉल्वेंट यूज़ करते हैं वो केरोसिन होता है। तो वहीं जो slow curing cutback bitumen है वो लोवेस्ट विस्कोसिटी होता है। तो इसमें इसका यूज़ बहुत कम जगहों पे किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर हमारे रोड पे emulsion अवेलेबल ना हो तो इसका यूज़ प्राइमिंग ऑपरेशन में भी कर सकते हैं और इसका यूज़ वाटर प्रूफिंग एजेंट के भी तरह भी कर सकते हैं। तो दोस्तों जो bitumen emulsion होता है, bitumen Cutback bitumen होता है, उसमें Cutback bitumen में जो bitumen कंटेंट होता है वो 80 टू 85 परसेंट होता है। वहीं जो emulsion होता है, emulsion में हमारा जो bitumen कंटेंट है 55 टू 65 परसेंट होता है। तो दोस्तों emulsion का यूज़ प्राइमिंग ऑपरेशन में किया जाता है, जबकि Cutback bitumen का यूज़ अदर डिफरेंट ऑपरेशंस में किया जाता है, क्योंकि इसमें bitumen की परसेंटेज ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, जब हमारा सॉल्वेंट वेपराइज हो जाता है पेमेंट से तो वहाँ पे हमारे bitumen के सब्सटेंस ज़्यादा निकल के आती है। तो दोस्तों, यहाँ पे हमने bitumen के बारे में जाना कि bitumen क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, यूज़ क्या होता है, कितने टाइप का होता है, और हमें जाना कि Cutback bitumen और bitumen emulsion क्या होता है, क्या बेसिक डिफरेंस होता है दोनों में, और कितने टाइप का होता है, और उसका यूज़ कहाँ कहाँ हम करते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। दोस्तों दोस्तों इसी के साथ विदा लेते हैं और मिलते हैं ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।